नमस्कार मित्रों, मैं ममता वाजपेयी भोपाल से। मेरी हरी भरी छत पर आपका स्वागत है। लीजिए मैं फिर हाजिर हूँ नए वीडियो और नई जानकारी के साथ। आप देख रहे हैं Indian terrace gardeningart और साथ ही आप देख रहे हैं मेरे घर के सेकंड फ्लोर की ये balcony. अभी तक हम थर्ड फ्लोर की छत पर थे जहाँ की सब्जियाँ सब्जियाँ हैं और मैंने बहुत बहुत पहले आपसे कहा था कि मेरे यहाँ रेनोवेशन चल रहा है। रेनोवेशन समाप्त हो गया, लगभग एक महीना हो गया और अब ये balcony तैयार है और सामने ये बेल की दीवार आप देख रहे हैं ना, कितनी सुंदर है। ऑरेंज बेल कहती हूँ मैं इसे, मेरे ख्याल से फायर वाइन भी कहते हैं और आप लोगों को ज़्यादा पता होगा एग्जैक्ट क्या नाम है ये आप बताइए। और ये बहुत साल पुरानी बेल है, जब मकान बना था मेरे ख्याल से 19-20 साल हो गए होंगे तो तब की ये बेल है। और इसकी जड़ जो है ज़मीन में है तो बहुत मोटी जड़ है और ये पहले मकान के बीचों बीच जो रेलिंग बनी है उस पर चढ़ी हुई थी, फिर पुताई हुई और उस पुताई के चक्कर में इस पूरी बेल को उतार के और इसकी हार्ड प्रूनिंग करके और इसकी जगह बदल दी थी। उसके बाद इसमें अच्छी ग्रोथ नहीं हुई थी। और अब जो रेनोवेशन हुआ तो मेरे श्रीमान जी ने इसके लिए ये ट्रेलिस बनवाई और एक जाल बनवाया है जो लोहे का नहीं है, जो ट्रेलिस से सहारा लेकर, ये देखिए ये वाली जो balcony है इस पे ही चढ़ी हुई थी पहले। मेरे पास पुराना फ़ोटो भी है, मैं दिखाऊंगी आपको। पहले इस balcony पर चढ़ी हुई थी, लेकिन जब पुताई हुई तो balcony से हटा के पूरी ट्रिमिंग कर दी और ये ट्रेलिस अब बना दी है और अब ये ट्रेलिस पे चढ़ रही है। और सामने जो ये आप ये वॉल देख रहे हैं, यहाँ सिर्फ नारियल की रस्सी से एक जाल बनाया, जैसे हम वॉलीबॉल खेलते हैं और नेट होता है, ऐसे नेट बनाया और उस नेट के सहारे कितनी खूबसूरती से ये चढ़ गई है। और जब हम छत पर बैठते हैं, balcony में बैठते हैं, तो एक जैसे ग्रीन कलर का लाए पत्तियों का पर्दा झूल रहा हो ऐसा महसूस होता है। ये देखिए नारियल की रस्सियाँ आपको अभी भी दिखेंगी और ये इसकी इस साल की ग्रोथ है और रेनोवेशन के बाद की ग्रोथ है, लगभग एक सवा महीने की ही ग्रोथ है। और मुझे उम्मीद है कि ये महीने सवा सवा महीने बाद जो ऊपर खाली बची है ट्रेलिस उसको भी कवर कर लेगी।
और जब ये पूरी ऊपर की ट्रेलिस को भी कवर कर लेगी तो एक पत्तियों का हरा भरा मंडप बन जाएगा। और जब ये खिलने पर होगा, पत्ती जब इसमें फूल खिलेंगे, तब मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगी, बीच-बीच में शेयर करती रहूँगी। देखिए हमारी जो पैराफिट बॉल है वो वाइट है और ग्रीन कलर की ये पत्तियों की बॉल है। यहाँ जब सामने बैठते हैं कुर्सी डाल के तो बहुत ही बहुत ही अच्छा लगता है। और देखिए आप कितनी सुंदर ये बॉल बनी है। और ये पूरा काम मेरे श्रीमान जी का है, वो रोज़ एक एक टहनी को लेकर उसकी वीविंग करते रहते हैं और इनकी ग्रोथ इतनी फास्ट है कि जो टहनी आज यहाँ दिखती है कल वो चार पाँच इंच आगे दिखती है। और इसकी टहनियाँ बड़ी नरम होती हैं, इसकी ग्रोथ बहुत फास्ट होती है। इसको कैसे उगाते हैं इसके लिए मैं तो आज से बहुत पुरानी बेल है तो अब तो याद भी नहीं, लेकिन नर्सरी से पौधा लाए थे हमने और सिंपल क्यारी में लगा दिया था। और एक बार ये बहुत विशाल आकार लेकर, ये देखिए ये है सात से आठ साल पुरानी, तब ये बीच में थी और फिर इसको उतार कर पूरी कटिंग करके साइड में कर दिया था, तब फिर इसकी ग्रोथ कम हो गई थी। अब इसकी ग्रोथ दोबारा इसलिए बढ़ी है क्योंकि ये क्लाइंबर है और इसको नेट मिल गया। तो यदि आप भी ऐसा मेरी तरह पर्दा बनाना चाहते हैं तो ये बेल ज़रूर लगाएं। ऑरेंज क्रीपर है ये और इसमें बहुत अच्छे सर्दियों में फ्लावर खिलते हैं और महीना दो महीने आराम से रहते हैं। इसकी ग्रीनरी बहुत खूबसूरत है, बहुत ज़्यादा केयर भी नहीं है और ये काफ़ी आकार ले लेती है। आप अगर इस तरह की ट्रेलिस बना के इसको चढ़ा देंगे तो पूरी कैनोपी बन जाएगी और आप एक घर में जंगल जैसा लुक आपके हो जाएगा या कि पार्क या गार्डन जैसा बहुत ही खूबसूरत। दूसरे डायरेक्शन से दिखाती हूँ, देखिए मैं, लग रहा है ना कि पर्दा है। और ये तो अंदर का पोर्शन है, बाहर तरफ तो और भी घनी है और नए-नए बहुत सारे अंकुर निकल रहे हैं और निश्चित ही इस बार की सर्दियों में ये बहुत ही खूबसूरत हो जाएगी। और कुछ जो पौधे छत पर रखे थे वो मैं उठा लाई हूँ। हालांकि ये ग्रीन बेल का पर्दा इतना खूबसूरत है कि यहाँ और कुछ लगाने की आवश्यकता ही नहीं है। फिर भी मैं अडेनियम इसलिए भी उठा लाई हूँ कि मैंने पहले भी बताया कि अडेनियम को बरसात का बहुत पानी पसंद नहीं होता, तो ये मैंने ऊपर छज्जा है उसके नीचे रखे हैं और मैंने स्टोन तो भर ही दिए हैं जो इसको ब्यूटी भी दे रहे हैं और इसमें पानी नहीं रुकेगा क्योंकि ये ऊपर तक फिल हो गए। देखिए इस तरह का छज्जा है तो मैंने शेड को ध्यान में रखते हुए सारे अडेनियम यहाँ रख दिए हैं। जैसे ही बरसात बंद हो जाएगी तो मैं अडेनियम की जगह बदल दूंगी और अभी तो शेड में होते हुए भी अच्छे खिल रहे हैं। एक प्रश्न आता है कि एडेनियम में फ्लावरिंग नहीं हो रही तो उसका कारण मोर वाटरिंग होता है हमेशा। फुल सनलाइट और मोर मोर फुल सनलाइट चाहिए और मोर वाटरिंग नहीं चाहिए, लेस वाटरिंग और फुल सनलाइट।
और बोन मील का खाद इसमें कभी-कभी। ये इतना ध्यान रखेंगे तो अडेनियम खिलेंगे। और अडेनियम के बारे में आप ज़्यादा कुछ जानना चाहते हैं तो मेरी प्लेलिस्ट में जाके अडेनियम केयर पर आप क्लिक करेंगे तो अब तक जो भी मैंने अडेनियम के बारे में बताया है वो सब मिल जाएगा। और मुझे लगता है आप वो तीन चार पाँच जो भी वीडियो हैं आप देख लेंगे तो आपकी सभी जिज्ञासाएं समाप्त हो जाएंगी, आपको पूरी जानकारी हो जाएगी। बीज से उगाने से लेकर और प्रूनिंग, प्रूनिंग तक का सब कुछ उसमें केयर मैंने बताई है। और ये पाम, ये मैं नए लाई हूँ, नई ख़रीदारी है, करीब अभी से पंद्रह बीस दिन पहले ही लाई हूँ। मैं विंडो के आसपास पाम रखने वाली हूँ। अभी ये बालकनी पूरी डेकोरेट नहीं है, मैंने अभी आपको दिखाया इसलिए कि पर्दा तैयार हो रहा है, आप अभी देख लीजिए। जो उस ऑरेंज बेल का पर्दा है मैं वो दिखाना चाहती थी, फिर वो पूरा कैनोपी पे छा जाएगा तो आपको समझ नहीं आएगा। अभी आप, आपको समझ आएगा कि किस तरह मैंने इसको मैनेज किया है। और ये मेरी वही मटकियाँ, मुझे ज़्यादा कुछ नीचे की बालकनी के लिए करना नहीं पड़ा, मैं ऊपर से ही गमले उठा लाई हूँ। ऊपर बहुत ज़्यादा गमले हैं तो वहाँ कुछ कम भी हो गए और यहाँ मेरी बालकनी भी सज गई। ये बिरयानी हांडी जो आती है उसकी हांडियाँ हैं और इनका देखिए इस्तेमाल कर लिया गया है और ये बहुत खूबसूरत लग रही हैं। और ये मार्बल पोथोस। और हाँ, मैं एक बात ज़रूर कहूँगी कि आप लोग बैम्बू को ज़रूर लगाइए। बैम्बू बहुत एक्सपेंसिव नहीं होता और बड़ा सुंदर लगता है। देखिए आप, ये पिछली साल लाई थी मैं, एक साल में इतना बड़ा हो गया। अभी मैंने और बैम्बू ख़रीदे हैं और वो अभी बहुत छोटी, छोटी सी साइज़ के हैं, इसलिए मैं अभी आपको नहीं दिखा रही। जब थोड़ा आकार ले लेंगे तब मैं दिखाऊंगी। एक बार फिर से बेल का पर्दा देखिए। और यदि आप इस तरह की कैनोपी बनाना चाहते हैं छत पर तो इस बेल से अच्छा कुछ नहीं है, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी ग्रोथ करती है और ये पूरा आकार ले लेगी। शुरू में आप लगाएंगे तो इसकी टहनी पतली होगी, मेरी बेल पुरानी है इसलिए थोड़ा ज़्यादा इसमें ग्रोथ है, लेकिन फिर भी और बेलों के कंपैरिजन में मेरा अपना अनुभव है कि ये बहुत अच्छी ग्रोथ लेती है और इसमें ज़्यादा पीले पत्ते भी नहीं होते, ये धूप भी झेल जाती है। और मैं बस इंतज़ार कर रही हूँ कब सर्दियाँ आएँ और फिर ये खिले, तब मैं आपको दिखा पाऊँ। और सामने देखिए बील पत्री का पेड़ है जिसमें फिर से फल लग गए हैं।
और इससे पहले मैं बहुत बार आपको बेलपत्री का पेड़ भी दिखा चुकी हूँ। ये बेल देखिए नीचे से उतनी घनी नहीं है, नीचे बहुत सकरे आकार में है और बिल्कुल ज़मीन में जाके तो सिर्फ एक डंडी है, लेकिन इसकी तने की मोटाई मेरी कलाई के बराबर होगी, बहुत मोटी बेल है। इसीलिए ये ऊपर जाकर भरपूर ग्रोथ ले रही है और <laughs> बालकनी को इतना इतना सुंदर लुक दे रही है। और ये बेल ये अभी से लग गए हैं और ये जाकर पकेंगे मई जून में, जबकि भीषण गर्मी होगी और तब ये बहुत फ़ायदेमंद होते हैं, इनका शरबत बनता है। और एक बार फिर से ग्रीन पर्दा देखिए, है ना बहुत खूबसूरत। आप भी ज़रूर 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 बनाइए ये पर्दा यदि आपके यहाँ बालकनी में जगह है तो। लेकिन बेल आपको ज़मीन में लगानी पड़ेगी क्योंकि गमले में इतना आकार नहीं ले पाएगी। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट करके बताएं। मिलते हैं अगले किसी वीडियो में। नमस्कार।